स्वागत है आपका अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल TANWEER SIR पर। दोस्तों आज Mathematics Series का डे एट है, यानी आठवां दिन है और आठवां क्वेश्चन है, है ना। तो देखिएगा इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह, बहुपद से very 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 important question है यह। क्या कहता है कि एक त्रिघात बहुपद ज्ञात करें। क्या ज्ञात करें? इससे पहले वाला था द्विघात बहुपद, लेकिन यह कहता है कि एक त्रिघात बहुपद ज्ञात करें जिसके शून्यकों का योग, जिसके शून्यकों का योग, उसके बाद फिर कहता है दो शून्यकों को एक साथ लेकर उनके गुणनफलों का योग, मतलब दो दो शून्यक को एक साथ लिया गया उसके बाद उसका योग, तथा तीनों शून्यकों के गुणनफल क्रमशः दिया हुआ है, वह दो माइनस सात तथा माइनस चौदह है। अब इसके सहायता से यह जो वैल्यू दिया हुआ है इसके, इसको जो है पुट करके रख करके इसका यूज करके हमको क्या ज्ञात करना है, त्रिघात बहुपद ज्ञात करना है। तो वैल्यू तो दे दिया है भाई, इसके लिए हमको सबसे पहले इसका फॉर्मूला याद होना चाहिए। तो सबसे पहले लिखते हैं, यहाँ सॉल्यूशन में देखते हैं, लिखेंगे पहले माना की, माना की शून्यक, माना की शून्यक अल्फा बीटा तथा गामा है। माना कि शून्यक अल्फा बीटा तथा गामा है। अब देखिए प्रश्न से हम चलते हैं, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो दिया हुआ है उसको पहले लिखते हैं। तो सबसे पहले कहता है कि त्रिघात बहुपद ज्ञात करें जिसके शून्यकों का योग, सबसे पहले इसके शून्यक का योग दिया है, मतलब alpha plus beta plus gamma दिया है, इसलिए अल्फा प्लस बीटा प्लस गामा ये शून्यकों का योग हो गया, दिया है, तो जो पहले है वही होगा इसका वैल्यू दो, यानी alpha plus beta plus gamma शून्यकों का योग दो है। फिर कहता है उसके बाद दो शून्यकों को एक साथ लेकर उनके गुणनफलों का योग, मतलब ये हुआ कि alpha beta, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, ये दो दो शून्यक ले लिया गया और उसका योग कहता है दो शून्यकों को एक साथ लेकर उनके गुणनफलों का योग, यानी alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha का वैल्यू दिया हुआ है। उसके बाद वह क्या है, माइनस सात है, तो माइनस सात हो गया। तथा आगे कहता है कि तीनों शून्यकों के गुणनफल, तीनों शून्यक अल्फा बीटा गामा है, यानी कि alpha into beta into gamma ये गुणनफल हो गया, वह दिया है माइनस चौदह, यह वैल्यू दिया हुआ है alpha beta into gamma equal to minus चौदह। इसलिए फॉर्मूला हम लिखेंगे, इसलिए त्रिघात बहुपद Equal to, इसका फॉर्मूला देखेंगे जरा सा क्या होता है, k into k into x cube minus alpha plus beta plus gamma into x square. क्या होता है, k into x cube minus alpha plus beta plus gamma into x square plus, अब आ जाएगा alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha into x plus alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha into x minus alpha into beta into gamma. ये फॉर्मूला होता है त्रिघात बहुपद का। द्विघात बहुपद का तो होता है k into x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, लेकिन त्रिघात बहुपद का होता है के इंटू एक्स क्यू, क्योंकि पावर तीन है यहाँ, त्रिघात बहुपद, त्रिघातीय बहुपद है ये, तीन पावर वाला है, तो एक्स क्यू माइनस एक बार ये alpha plus beta plus gamma into x square plus फिर ये वाला दोनों वाला योगफल वाला alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, इसमें सिर्फ लगेगा x into x minus alpha beta into gamma. पहले माइनस है फिर बाद में माइनस है, बीच में प्लस है, ये थोड़ा सा आप अच्छा से याद रखिएगा। अब वैल्यू इसको जो है पुट कीजिए, k into x cube minus alpha plus beta plus gamma का वैल्यू है यहाँ दो, तो दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, plus alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha का वैल्यू दिया है माइनस सात, तो माइनस में है तो इसलिए हम माइनस सात कोष्ठ में लिखेंगे I into x minus alpha into beta into gamma, alpha into beta into gamma का वैल्यू दिया हुआ है माइनस चौदह, तो इसको भी कोष्ठ में लिखेंगे माइनस चौदह, कोष्ठ बंद। K into x cube minus two x square plus में माइनस गुना कीजिएगा तो माइनस सात एक्स हो जाएगा, फिर माइनस माइनस गुना कीजिएगा तो प्लस चौदह हो जाएगा यहाँ। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर भी, यहाँ पर भी वही चीज लागू होगा, नीचे कुछ भी नहीं छुपा है, ये मतलब कुछ भी नहीं दिख रहा है, मतलब वन छुपा है, तो k का वैल्यू डायरेक्ट हम क्या रख देंगे, वन रखेंगे यहाँ पे, इसलिए k is equal to one रखने पर, k is equal to one रखने पर, जब k is equal to one रखेंगे तो ये जितना है उतना ही हो जाएगा, तो सीधा सीधा हम लिख देंगे x cube minus two x square minus seven x plus चौदह, यही त्रिघात बहुपद हो जाएगा जो कह रहा था इसका, यही इसका आंसर हो जाएगा। मुझे लग रहा है आपको बहुत अच्छा से समझ में आ गया होगा।
दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या पुराने भी हैं जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वीडियो को बड़ा मेहनत लगता है, आप अगर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा तो मुझे हिम्मत मिलेगी। बार बार मैं कहता हूँ, इससे क्या मिलेगा मुझे? हिम्मत मिलेगा। तो हिम्मत मिलेगा और मैं आपके लिए ऐसे ही अच्छा अच्छा वीडियो बना के लेके आऊँगा, बनाऊंगा, जिसकी वजह से आपको एग्जाम में काफ़ी बेनिफिट होगा। तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं हम अब नेक्स्ट डे में।